अब इसकी Physical properties देख लेते हैं कि Physical properties में जो एल्कली मेटल हैं आपके ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट को एल्कली मेटल बोलते हैं, तो उनके Physical में, Physical properties में सिल्वरी वाइट होते हैं। ये जो ग्रुप फर्स्ट के जो एलिमेंट हैं सिल्वरी वाइट होते हैं, सॉफ्ट एंड लाइट होते हैं, मतलब बहुत हल्के होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। सॉफ्ट का मतलब है इन्हें हम चाकू से भी काट सकते हैं, मतलब हार्ड नहीं होते, ठोस नहीं होते, बहुत सॉफ्ट होते हैं ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट। <clears throat> और इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट तो मैंने आपको बता ही दिया था, जो कि आपका लो होता है। इनकी डेंसिटी भी लो होती है, साइज लार्ज होता है, मेटालिक बॉन्डिंग लो होती है। इसकी मेटालिक बॉन्डिंग भी, मेटालिक बॉन्डिंग भी लो होती है, ठीक है। मेटालिक बॉन्डिंग लो क्यों होती है? क्योंकि इसकी प्लस वन वैलेंसी होती है। प्लस वन वैलेंसी का मतलब क्या है? ये अपना एक इलेक्ट्रॉन लॉस करता है और ऑक्सीडेशन स्टेट वन दिखाता है, ठीक है। <clears throat> अब जो आपके फोटो इलेक्ट्रिक सेल होते हैं उनमें आपके जो केशियम होता है और पोटासियम, इन एलिमेंट का यूज़ किया जाता है। फोटो इलेक्ट्रिक सेल में आपके केशियम और पोटासियम एलिमेंट का यूज किया जाता है। तो ये आपकी Physical properties हैं। <clears throat> अब देख लेते हैं हम Chemical properties। अब इसकी Chemical properties हैं तो ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट की जो Chemical properties हैं वो है, फर्स्ट है आपकी एयर के साथ। एयर क्या होता है आपका? O two, मतलब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन। तो जो आपका लिथियम है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्या बनाता है? एल आई ओ। जैसे सोडियम का ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन यही बनेगा। जो लिथियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है ये आपका होता है मोनोऑक्साइड, ये आपका है मोनोऑक्साइड और ये है आपका परऑक्साइड और के ओ टू है आपका सुपरऑक्साइड। इन्हें हम बोलेंगे सुपरऑक्साइड, ठीक है ना। यहाँ जो एलिमेंट है के, यहाँ पर हम एम भी लिख सकते हैं। एम का मतलब है आपके ऑल एलिमेंट्स आ जाएँगे, बट यहाँ पर ऑल ऑल एलिमेंट्स नहीं आएँगे, यहाँ पर आएँगे आपके पोटासियम, रुबिडियम और केशियम। ये तीन एलिमेंट आपके सुपर ऑक्साइड बनाएँगे। सोडियम आपका परऑक्साइड बनाता है, लिथियम आपका मोनोऑक्साइड बनाता है। दूसरी है आपकी एच टू ओ, मतलब कि वाटर के साथ रिएक्शन। और वाटर के साथ ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट जब रिएक्शन करेंगे वाटर के साथ तो आपके एम पॉजिटिव, मतलब कि यहाँ एम की जगह पे आपके ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट आएँगे सारे।
ठीक है, और प्लस में क्या बना रहे हैं आपके ओ एच माइनस हाइड्रोक्साइड, और प्लस में क्या बना रहे हैं साथ में हाइड्रोजन गैस। एच टू का मतलब होता है हाइड्रोजन गैस। तो ये आपके वाटर के साथ रिएक्शन करने पे ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट जब वाटर के साथ रिएक्शन करते हैं तो आपका, आपके क्या बनाते हैं मेटल आयन और हाइड्रोक्साइड और, और हाइड्रोजन गैस। अब है आपका थर्ड हेलोजन। अब हेलोजन है क्या होता है आपके, हेलोजन आते हैं आपके फ्लोरीन, क्लोरीन एंड ब्रोमीन और आयोडीन, ठीक है, ये आपके होते हैं हेलोजन्स। इन हेलोजन्स के साथ जब आपके ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट जब रिएक्शन करेंगे तब आपके क्या बनाएंगे, हेलोजन ऑक्साइड। क्या बनाएंगे आपके, मेटल ऑक्साइड। तो ये एम प्लस में आपके मेटल जो ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट आएंगे और एक्स माइनस में आपके हेलोजन्स आएंगे, ठीक है ना। तो ये आपके हेलोजन्स के साथ रिएक्शन करेंगे। हेलोजन्स की तरह ही आपके यहाँ पर एच टू गैस के साथ भी रिएक्शन होती है। यहाँ पर इसकी हेलोजन में ग्रुप फर्स्ट के एलिमेंट की एच टू गैस के साथ भी रिएक्शन होती है, जो क्या बनाती हैं आपके एच टू के साथ क्या बनाएंगी, टू एम प्लस और एच माइनस। ये आपका होगा एच टू गैस के साथ रिएक्शन, ठीक है। जैसे हेलोजन का रिएक्शन हुआ ऐसे ही आपके एच टू गैस का भी रिएक्शन होगा, ठीक है।